Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइस, गोरा सब लोग होना चाहते हैं, पर गोरा होने के लिए जो मैं आपको तरीका बताऊंगी, इससे आपका जो कलर है वो हंड्रेड परसेंट फेयर हो जाएगा। एकदम आपका कलर है वो चेंज हो जाएगा, वो भी एक दिन में, अगर आपने ये रेमेडी ट्राई कर ली तो। इस रेमेडी को लगाने के बाद में आपके चेहरे पे जो ब्लैक हेड्स हैं और आपकी स्किन जो ड्राई ड्राई दिखती है, ज़्यादा ऑयली दिखती है, वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगी। और हमारे हाथ पैर पे भी इस रेमेडी को हम लगा सकते हैं। तो आपको इस रेमेडी को किस तरीके से लगाना है और कैसे लगाना है और कब कब लगाना है, इसकी पूरी यानी कि डिटेल मैं आपको बताऊंगी। तो आप इस तरीके से अगर लगा लिए तो आपका कलर है वो एक दिन में ही फेयर हो जाएगा एंड आपकी जो फेस पे जो भी दिक्कतें हैं वो सारी ख़त्म हो जाएंगी। तो आज ऐसी ही रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो गाइज़, आप वीडियो को पूरा देखें और स्किप बिल्कुल ना करें। अगर आपने स्किप कर दिया तो बिल्कुल समझ नहीं आएगा। ये एकदम यानी कि स्टेप वाइज स्टेप है। तो ये देख सकते हैं, मैंने सबसे पहले लिया है हल्दी। हल्दी हमारे चेहरे को ग्लोइंग बनाने में और एकदम चमकदार बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। यहाँ मैंने हल्दी डाल दी है। हल्दी डालने के बाद में डालेंगे रोज़ वाटर। रोज़ वाटर हमारी स्किन को है वो ड्राइनेस से बचाता है और हमारी स्किन है वो एकदम परफेक्ट रहती है। हमारी जो हाथ की स्किन होती है, ये मुंह की स्किन होती है। मैं ज़्यादा अप्लाई करूँगी कि आप इस रेमेडी को मुंह पे ट्राई करें, क्योंकि मुंह पे इसका रिज़ल्ट है वो हंड्रेड परसेंट आएगा। एंड इस तरीके से देख सकते हैं, यहाँ मैंने एक से दो बूंद इसके अंदर डाल देंगे, यानी गुलाब जल की रोज़ वाटर आपके पास घर पे आपने बना रखा है तो वो भी डाल सकते हैं, जो हम लोग नेचुरली जो गुलाब का बनाते हैं। एंड इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरीके से। आ, अगर आपने ये वाली रेमेडी ट्राई कर ली तो आप रातों रात गोरे हो जाएंगे, मैं गारंटी से बता सकती हूँ। और देख सकते हैं इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। एंड मिक्स करने के बाद में हमें इसके अंदर एक चीज़ और ऐड करनी है, ये है Shampoo. Shampoo आप कोई सी भी ब्रांड का ले सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि मैंने ये वाला Shampoo लिया है तो आप भी यही ले, आप कोई सा भी ले सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। Shampoo जैसे हमारे बालों को एकदम शाइनिंग करता है, वैसे ही हमारी स्किन को भी बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव करता है और शाइनिंग भी करता है। तो आप तो इसको डालने के बाद में इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। जो हमारी चेहरा है वो एकदम जैसे कोरियन फेस रहता है वैसा रहेगा, एकदम चमकदार रहेगा। और आप जो ये रेमेडी लगाओगे तो आप जैसे कोई शादी में जा रहे हो, कोई पार्टी में जा रहे हो, तो उससे पहले आपको पार्लर जाने का टाइम बिल्कुल नहीं मिल रहा है एंड आपको अच्छा और ग्लोइंग फेस चाहिए तो आप ये रेमेडी ज़रूर ट्राई करो। इसका रिज़ल्ट है वो एक दिन में क्या, अगर आपने एक बार लगा लिया तो एक घंटे के अंदर रिज़ल्ट आ जाएगा इसका, और आप है वो एकदम बढ़िया दिखोगे कहीं भी फंक्शन में, कहीं भी पार्टी में जाओगे तो।
देख सकते हैं ये डाला है कोलगेट। कोलगेट हमारी स्किन को ब्राइट करती है, यानी कि हमारी स्किन को गोरा करने में कोलगेट का बहुत ज़्यादा योगदान है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ कोलगेट डाल दी है एंड ये रेमेडी किसी के भी यानी नुकसान नहीं करेगी, आप इसको नेचुरली लगा सकते हैं, ये कोई भी हार्म नहीं करेगी। तो इस तरीके से देख सकते हैं कोलगेट डालने के बाद में इसका कलर है वो हल्का सा चेंज होने लग गया है। एंड इस तरीके से देख सकते हैं ये हमारा जो पेस्ट है लगाने के लिए तैयार हो चुका है। इस तरीके से मैंने इसको बना लिया है। एंड आपके चेहरे पे जो काले काले से ब्लैक हेड्स होते हैं एंड आपके चेहरे पे छाइयाँ पड़ जाती है बाहर धूप में निकलते ही, तो भी आप इस रेमेडी को ज़रूर लगाएं, बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। देख सकते हैं इस तरीके से मैंने यहाँ जो रेमेडी है, जो पेस्ट है वो तैयार कर लिया है। इस तरीके का हमें पेस्ट चाहिए। ज़्यादा गाढ़ा रह गया तो आप इसके अंदर हल्का सा गुलाब जल डाल सकते हैं, पतला रह गया तो आप इसके अंदर चुटकी भर हल्दी ऐड कर दीजिए, एकदम सही हो जाएगा। एंड मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ, इस तरीके से इसको लगाना है। एंड मैं इसकी कोई पतली लेयर नहीं लगा रही हूँ क्योंकि ये कोई ज़्यादा नुकसान नहीं करेगा, एकदम नेचुरल चीज़ है। एंड आप इसकी दो यानी कि डबल लेयर भी लगा सकते हैं, अच्छे से लगा सकते हैं इसको। तो इस तरीके से देख सकते हैं आपको भी फेस के ऊपर ऐसे ही लगाना है। एंड फेस के ऊपर मैं आपको बता देती हूँ, आपको फेस के ऊपर लगाने के बाद में इसको 10 से 15 मिनट तक रखना है और ये इसकी लेयर सूख जाएगी, उसके बाद में आपको हटाना है। तो मैंने तो इसको हाथ पे ट्राई किया है, तो देख सकते हैं इसका जो रिज़ल्ट है मैं आपको दिखाऊंगी। मैंने केवल इसको 15 मिनट ही रखा था और आपको दिखाने वाली हूँ। ये मैंने देख सकते हैं जो बनाई थी सारी पेस्ट है वो हाथ पे बन लगा ली है, क्योंकि आप इसको डबल लेयर भी लगाओगे तो इसमें कोई भी नुकसान नहीं होगा हमारे हाथ को। एकदम नेचुरल चीज़ है और नेचुरल तो हमें फ़ायदा ही करती है। इस तरीके से देख सकते हैं जो मैंने पूरा पेस्ट बनाया था उसको लगा लिया है। तो आप भी प्लीज़ इस रेमेडी को ट्राई करें एंड चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और लाइक वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर दें। एंड यहाँ देख सकते हैं मैंने हाथ को धुल लिया है 15 मिनट के बाद में इस तरीके से, और हाथ का जो रिज़ल्ट है वो देख सकते हैं आप कितना अच्छा है एकदम, यानी कि कलर है वो एकदम ही चेंज हो गया है। तो आप इसको एक दो बार लगाओगे वीक के अंदर तो आपका जो कलर है वो रातों रात बदल जाएगा। तो गाइस देख सकते हैं दोनों हाथों में आप ही अंतर देख सकते हैं कितना ज़्यादा अंतर आया है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। इस तरीके से देख सकते हैं आपका जो चेहरा है, हाथ पैर है, उस पर भी इसको लगा सकते हैं। तो गाइज़ आपको ये रेमेडी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही।